नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का logical Hindu YouTube channel में। दोस्तों, कभी ना कभी हमारा किसी ऐसे इंसान से सामना होता ही है जो हमारे दिल में एक हलचल पैदा कर देता है। हमें ऐसा लगता है कि अगर हमें वो मिल जाए तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा। हम उसी की 24 घंटे पूजा करेंगे। दोस्तों, ये सच्ची कहानी है Nitin की, जो एक लड़की Anamika के प्यार में पड़कर एक ऐसे दलदल में फंस जाता है जो आपके दिलो दिमाग को भी झंझोड़ के रख देगा। हमारा सब्सक्राइबर्स से यही निवेदन है कि कमजोर दिल वाले इस वीडियो को आगे ना देखें। तो आइए शुरू करते हैं Nitin की कपकपा देने वाली कहानी उसी की जुबानी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Nitin है। मैं पेशे से एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। ये कहानी 2009 के दिसंबर से शुरू होती है। मेरा बैंगलोर स्थित एक मल्टीनेशनल कंपनी में प्लेसमेंट हुआ था। एक महीने की वहाँ ट्रेनिंग थी, फिर गुड़गांव में पोस्टिंग थी। सब कुछ ठीक चल रहा था। अगस्त में मेरी बीटेक की पढ़ाई खत्म हो चुकी थी। दिसंबर में मैं बैंगलोर ट्रेनिंग के लिए पहुँच गया था। लगभग 60 कैंडिडेट्स थे हमारे बैच में, 45 लड़के और लगभग 15 लड़कियाँ। उन्हीं लड़कियों में से एक लड़की थी Anamika. उसकी हाइट ज़्यादा ना थी, पर दिखने में रंग गोरा, नैन नक्श सुडौल और बाल भूरे रंग के थे। कुल मिलाकर Anamika मेरे दिल को छू चुकी थी। एक दिन लैब में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के दौरान जो मेरे पास बैठ गई, हम दोनों के बीच काफ़ी बातें हुई। बातों ही बातों में हम दोनों के फ़ोन नंबर भी एक्सचेंज हो गए और हम दोनों आपस में एक दूसरे को जोक्स सेंड करने लगे। परंतु ये काम जो वो कर रही थी वो बैच के दूसरे लड़कों के साथ भी कर रही थी। मैंने यही सोचा कि ये लड़की फ्रैंक है, इसीलिए सबसे घुल मिल जाती है। तो अगर ये मेरे से हंसकर बातें भी करती है तो मुझे इसे प्यार व्यार से नहीं जोड़ना चाहिए। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। Anamika से मेरी अच्छी बातें होने लगी। मैं उसे दिलों दिल चाहता भी था, पर वो बातचीत और लड़कों से भी करती थी। इसीलिए मुझे डर था कि अगर अपने दिल की बात उससे कह भी देता हूँ तो वो उसे स्वीकार नहीं करती। हमारी ट्रेनिंग को शुरू हुए दो हफ्ते हो चुके थे और दो हफ्ते बचे थे। एक रात हमारे बैच के एक लड़के गुरमिंदर की मौत हो गई। मौत का पता तब चला जब काम वाली हॉस्टल कमरे की सफाई करने आई। गुरमिंदर काफी हट्टा कट्टा पंजाबी लड़का था और Anamika के साथ उसकी अच्छी बोलचाल भी थी। गुरमिंदर का शरीर सूख चुका था, मानो उसके शरीर में रक्त की कोई बूंद ही न बची हो। पुलिस की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अनुसार उसका लिंग भी गायब था।
ट्रेनिंग सेंटर में हम सब लोग काफ़ी डर चुके थे। कंपनी ने भी इस बात को दबा दिया था। हम सारे लड़के लड़कियों ने ये बात घर वालों को नहीं बताई। आज सुबह Anamika काफ़ी सुंदर लग रही थी। क्लास में आज वो मिनी स्कर्ट पहनकर आई थी। सभी लड़कों की नज़र ब्लैक बोर्ड पे कम उसकी टांगों पर ज़्यादा जा रही थी। Anamika को क्या सूझा वो थोड़ी देर में आकर मेरे पास बैठ गई। मैंने भी कुछ खास प्रतिक्रिया नहीं दिखाई, जिससे उसे शायद थोड़ा बुरा भी लगा। मेरे पास अमित भी बैठा हुआ था। अमित ने Anamika को रात में पिक्चर देखने के लिए मना लिया। लगभग रात के 11 बजे मैंने हॉस्टल में Anamika को उसके कमरे की ओर जाते देखा और मैंने उसे टोका, Anamika, अमित कहाँ रह गया? वो नहीं आया अब तक। Anamika ने तिल मिलाकर कहा, वो मेरे साथ नहीं गया था, उसी को फोन करके पूछ लो। अगले दिन अमित तो नहीं आया, पर उसकी मौत की खबर आ गई। होटल ब्लू पैराडाइज में उसकी लाश मिली। लाश का वही हाल था जो गुरमिंदर की लाश का था और उसका लिंग भी गायब था। मैं हैरान था। अमित तो Anamika के साथ गया था, पर Anamika अकेली आ गई और अमित मर गया। कुछ तो बात है। इसी घबराहट में दिन बीतने लगे। वो ट्रेनिंग की आखिरी रात थी। मैं अपना सामान पैक कर रहा था। Anamika मेरे कमरे में बिना खटखटाए अंदर आ गई। उसी रात Anamika पहले से भी काफी ज्यादा सुंदर लग रही थी। मैं अपने आप को रोक नहीं पाया और मैंने Anamika को चूम लिया। Anamika ने भी इसका विरोध नहीं किया। फिर Anamika को बाहों में ले मैं उसे चूमने लगा। कुछ देर बाद Anamika ने वॉशरूम जाने की इच्छा जताई। वॉशरूम के अंदर से पहले फ्लश चलाने की आवाज आई, फिर टॉयलेट करने की आवाज आई, पर इस आवाज ने मेरे दिल को धड़का दिया। यह आवाज ऐसी थी जब कोई ऊंचाई से टॉयलेट करता है, यानी जब कोई पुरुष टॉयलेट करता है। थोड़ी देर तक मुझे भी लगा कि मैं ये क्या बकवास सोच रहा हूं। तभी Anamika वॉशरूम से बाहर आ गई और मैं भी टॉयलेट करने चला गया। मेरा अंदाजा सही था। टॉयलेट की पीली छींटें दीवार पर नजर आ रही थीं। मैंने अपनी काम वासना को संभाला और वॉशरूम से बाहर आकर Anamika को मार्केट में जाने का बहाना कर अपने कमरे से चलता कर दिया। कुछ तो गड़बड़ है। कहीं यह Anamika पुरुष तो नहीं? शायद गुरमिंदर और अमित को इसकी असलियत पता लग गई थी, इसीलिए वो मारे गए। पर फिर लिंग गायब होने का रहस्य क्या है?
तो क्या था Anamika का रहस्य? क्या Anamika एक किन्नरी थी? पर फिर लिंग गायब होने का क्या रहस्य है? जानने के लिए देखना मत भूलिएगा कहानी का आखिरी भाग, जो जल्द ही अपलोड किया जाएगा। मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।